iPhone 13 आह, आह, अचानक से मेरी किडनी में इतना दर्द क्यों होने लगा? कहीं तेरह नंबर मेरे लिए अनलकी तो नहीं? आह, या फिर मेरी किडनी को किसी जान का खतरा तो नहीं? आह। खैर मजाक से हटते हैं, मस्ती मजाक तो ऐसे चलता रहेगा, लेकिन आज iPhone 13 लॉन्च हो चुका है और अगर ये खबर सुनकर आपकी किडनी में भी दर्द होना शुरू हो चुका है तो फिर कुछ तो गड़बड़ है बॉस।
हम मालूम है तेरे बाप को मत सिखा, चल।
iPhone 13, iPhone 13 mini, iPhone 13 Pro और iPhone 13 Pro Max, ये चार वेरिएंट लॉन्च हुए हैं आईफोन के। धीरे धीरे इन सभी फोनों के बारे में बात करूंगा। सबसे बड़ा डिफरेंस आपको जो iPhone 13 की सीरीज में देखने को मिलेगा वो डिस्प्ले में आपको देखने को मिलेगा, यानी कि iPhone 13 mini में आपको देखने को मिलेगी 5.4 इंच की एक OLED display और iPhone 13 में 6.1 इंच की, और वहीं दूसरी ओर iPhone 13 Pro इसके अंदर मिलेगी 6.1 इंच की एक OLED screen, iPhone 13 Pro Max इसके अंदर मिलेगी 6.7 इंच की स्क्रीन। बात करें ब्राइटनेस की इस सीरीज के अंदर तो फिर वो दी गई है 1000 निट्स की, और मैक्सिमम ब्राइटनेस की अगर बात की जाए तो वो दी गई है 1200 निट्स की। तो हाँ ठीक है, ब्राइटनेस के अंदर इस बार कोई कंजूसी नहीं की गई है। इनके बीच अगर कहीं डिफरेंस देखने को मिलता है तो वो इनके रिफ्रेश रेट के अंदर देखने को मिलता है, यानी कि iPhone 13 mini और iPhone 13 इन दोनों के अंदर देखने को मिलता है 60 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट, और वहीं दूसरी ओर प्रो और Pro Max इन दोनों के अंदर देखने को मिलेगा 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट। तो हाँ, ये डिफरेंस नोटिस किया जा सकता है। खैर अब बात कर लेते हैं थोड़ी परफॉर्मेंस के बारे में, यानी कि इस बार एप्पल 13 की सीरीज के अंदर आपको दी गई है एप्पल की A15 bionic chip, वो भी पूरी की पूरी सीरीज के अंदर, यानी कि Apple 13 mini, Apple 13, Apple 13 Pro और Apple 13 Pro Max सभी के अंदर आपको A15 bionic chip देखने को मिल जाएगी। एप्पल की ये बात अच्छी है कि सभी वेरिएंट के अंदर आपको बिल्कुल सेम परफॉर्मेंस देखने को मिलेगी। तो हाँ, मेरे हिसाब से मतलब परफॉर्मेंस के बारे में कोई भी शिकायत नहीं की जा सकती। अगर बात की जाए कैमरा परफॉर्मेंस के बारे में तो इस बार एप्पल की पूरी सीरीज के अंदर आपको देखने को मिलेगी सेंसर बेस्ड OIS chip, जो कि पिछली बार ऐसा नहीं था। यानी कि iPhone 13 mini के अंदर जो कैमरा देखने को मिलेगा वो होगा नॉट अवेलेबल। कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। iPhone 13 के जो अंदर कैमरा देखने को मिलेगा वो नॉट अवेलेबल, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। iPhone 13 Pro इसके अंदर जो कैमरा देखने को मिलेगा वो नॉट अवेलेबल। मैं क्या करूं भाई, नहीं है तो नहीं है, चलो ठीक, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। iPhone 13 Pro Max इसके अंदर जो नॉट अवेलेबल, अब देखो यार मेरी इसमें कोई गलती नहीं है, ठीक है। कैमराज के बारे में बिल्कुल भी खुलकर बात नहीं की गई है, बस इतना बता दिया गया है कि सेंसर कौन सा दिया गया है, 12 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड, 12 मेगापिक्सल का मेन। सेल्फी कैमरा के बारे में तो बिल्कुल भी कोई भी जानकारी नहीं दी गई है, यानी कि ये बात पता चलेगी मतलब जब फोन लॉन्च होगा, बिल्कुल, यानी कि 24 सितंबर को। ठीक है, हमें थोड़ा सा वेट और करना पड़ेगा, करना पड़ेगा तो करना पड़ेगा भाई। इस बार iPhone 13 की सीरीज के अंदर आपको 4K डॉल्बी विजन का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा, यानी कि वीडियो क्वालिटी आपको काफी जबरदस्त मिलने वाली है, पहले से भी काफी बेहतर। और इसके साथ ही Launch Event में एक और फीचर पर काफी जोर दिया गया था, वो था सिनेमेटिक मोड। इसको सिंपल तरीके से समझने का तरीका यही है कि जैसे कि आपके फोन का कैमरा किसी भी ऑब्जेक्ट को बहुत ही तेज और काफी बेहतर तरीके से कैप्चर कर लेता है और काफी बहुत ही अच्छी तरीके से फोकस भी। लेकिन बिल्कुल प्रैक्टिकल तरीके से iPhone 13 की सीरीज के अंदर ये कैसे काम करेगा ये तो फोन के लॉन्च होने के बाद ही पता चलेगा, यानी कि 24 सितंबर के बाद। अभी फिलहाल कुछ भी कहा नहीं जा सकता है, क्योंकि सौ बात की एक बात, थ्योरी अलग है और प्रैक्टिकल अलग। Launch Event को आप थ्योरी समझ लीजिए और फोन के लॉन्च होने को आप प्रैक्टिकल समझ लीजिए। जब तक आप प्रैक्टिकल नहीं करेंगे आप ठीक तरीके से किसी बात को समझ नहीं पाएंगे। तो मतलब जब फोन लॉन्च होगा तभी आप बात को ठीक से समझ पाएंगे। अब बात कर लेते हैं थोड़ी सी बैटरी के बारे में, यानी कि iPhone 13 series के अंदर आपको जो बैटरी दी गई है वो नॉट अवेलेबल भैया, नॉट अवेलेबल भैया, नॉट अवेलेबल। अब मैं क्या करूं यार, मतलब बैटरी के बारे में भी ठीक से कोई जानकारी नहीं दी गई, बस इतना बता दिया गया कि हाँ भाई डेढ़ घंटा ज़्यादा चलेगी, सवा घंटा ज़्यादा चलेगी, दो घंटे ज़्यादा चलेगी। मतलब एग्जैक्ट डिटेल बिल्कुल नहीं बताई गई है कि कितनी एमएच की बैटरी आपको दी गई है। और चार्जर तो मतलब चार्जर तो मतलब कब का गायब हो चुका है, उसके बारे में तो बात करना ही बेकार है। iphone 13 mini इसके बेस वेरिएंट की कीमत है लगभग साढ़े इक्यावन हजार और iPhone 13 इसके बेस वेरिएंट की कीमत लगभग साढ़े अट्ठावन हजार रुपए के आसपास है। और वहीं दूसरी ओर iPhone 13 Pro इसके बेस वेरिएंट की कीमत शुरू हो जाती है लगभग एक लाख बीस हजार रुपए से, और Pro Max इसके बेस वेरिएंट की कीमत शुरू हो जाती है लगभग एक लाख तीस हजार रुपए से। खैर मेरा ओपिनियन ये कहता है कि मतलब हाँ, इस सीरीज के अंदर पहले की सीरीज की तुलना में काफी इंप्रूव आपको देखने को मिलते हैं, कैमराज के अंदर, वीडियो क्वालिटी के अंदर, बैटरीज के अंदर, परफॉर्मेंस को लेकर, मतलब हाँ हर तरीके से आपको इंप्रूव देखने को मिलेगा। और जिस तरीके से फीचर और इंप्रूव आपको देखने को मिलते हैं, मुझे नहीं लगता कि आपकी इस बार एक किडनी में आपका काम चल जाएगा। <laughs> जो किंग रे। फिलहाल आज के लिए सिर्फ इतना ही, क्योंकि Launch Event में कोई खुलकर खास बात नहीं की गई थी, तो फिर मैं भी कोई खास बात नहीं कर पा रहा हूं। तो फिर चलते हैं।